हेलो फ्रेंड्स, आज का अपना टॉपिक रहेगा khanij sansadhan. इसके पहले वाले चैप्टर में हमने पढ़ा था बहुउद्देशीय परियोजनाएं, और बहुउद्देशीय परियोजना का सीधा सा मतलब था कि ऐसी परियोजना जिसका एक से ज़्यादा उद्देश्य हो, या जैसे कि बांध हमने बनाया तो बांध के कई उद्देश्य होते हैं, जैसे कि उससे हम नहर भी निकाल लेंगे, उससे बिजली भी पैदा कर लेंगे, वहाँ पर हम टूरिज़्म का भी प्लेस बना सकते हैं, और इसके साथ साथ में मछली पालन है वो भी हम वहाँ पे कर सकते हैं। तो इस प्रकार से बहुउद्देशीय परियोजना के अंतर्गत ये आते हैं। और हमने ये भी देखा था कि जो भारत के मंदिर, जिसको जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि जो आधुनिक भारत के मंदिर हैं वो यही डैम, ये बांध होंगे, क्योंकि उनसे हमारे जो भारत की आर्थिक स्थिति है उसको बहुत ज़्यादा बेहतर बनाया जा सकता था, और बनाया भी हमने, काफ़ी ज़्यादा उपयोगी ये सिद्ध हुए थे। जिसमें हमने देखा था कि जो नर्मदा में परियोजनाएं बनी हैं, चंबल पे परियोजनाएं बनी हैं, इसके बाद तवा में परियोजनाएं बनी हैं, और भी जो नदियां हैं उन सब की परियोजनाओं के बारे में हमने देखा था। आज हम पढ़ने वाले हैं khanij sansadhan. और khanij sansadhan देखिए क्या है कि खनिज जो है वो हमारी पृथ्वी से निकलते हैं, और खनिज महत्वपूर्ण है हमारे जीवन को सुखमय बनाने के लिए। खनिज जैसे देखिए जो आप जिस डिवाइस का यूज कर रहे हैं, मोबाइल का यूज कर रहे हैं, तो ये भी क्या है कि इस आपके लिए एक संसाधन है, और ये khanij संसाधनों से मिलके बना होगा, क्योंकि इसमें कई तरह के देखिए मटेरियल्स जो लगे हैं, इसमें धातुएं लगी हैं, वो सब क्या है कि चट्टानों से निकाली गई और उनको रिफाइन किया गया और उनको फिर अलग-अलग रूपों में ढाल के उपयोग किया गया है। तो इस प्रकार से जो khanij sansadhan है हमारे, वो khanij sansadhan हमारी चट्टानों से मिलेंगे, मतलब शैलों से मिलेंगे। और पहले इसी टॉपिक में हम पढ़ेंगे शैल तंत्र पढ़ेंगे। तो शैल तंत्र जो है देखिए, चूँकि जो पृथ्वी भी पूरी बनी है तो किससे बनी है, वो शैलों से बनी है, है ना, किसी न किसी चट्टानों से बनी हुई है। तो वो जो शैल तंत्र है जिसमें से हम देखेंगे कई भागों में धारवाड़ है, कुड़प्पा है, गोंडवाना है, विंध्यन है, तो ये सारी शैल तंत्र जो चट्टानें हैं ये इनको हम पढ़ेंगे। तो इसमें से इनकी क्या-क्या विशेषताएं हैं इनको पढ़ेंगे। इसके बाद <clears throat> हम क्रम से इसको पढ़ते जाएंगे। फिर ये भी देखेंगे कि देखिए जो हमारे खनिज होते हैं फ्रेंड्स, तो खनिज dhatvik भी हो सकता है, adhatvik हो सकते हैं और ऊर्जा खनिज हो सकते हैं। तो जो khanij sansadhan है उनको हम dhatvik, adhatvik और ऊर्जा खनिज में क्या करेंगे, बांटेंगे और उनको हम अलग-अलग से पढ़ेंगे। तो पहले हम पढ़ते हैं यहाँ पे शैल तंत्र। देखिए तो शैल तंत्र से संबंधित जो यहाँ पे पॉइंट्स हैं वो हैं भारत का सबसे महत्वपूर्ण खनिज युक्त रॉक तंत्र, यानी शैल तंत्र जो है खनिज युक्त, जिसमें खनिज हैं, तो वो कौन सा है, धारवाड़। तो धारवाड़ की जो चट्टानें हैं ये खनिज से भरपूर हैं, इनसे हम काफ़ी ज़्यादा खनिज प्राप्त करते हैं। कौन सा शैल समूह भारत में dhatvik खनिजों का प्रमुख स्रोत है? तो यहाँ पर देखिए यही जो खनिज तंत्र है हमारा धारवाड़ तंत्र, तो ये खनिज तंत्र जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है।
और अगला है इसमें पॉइंट देखिए कि विंध्य शैलों में बृहद भंडार में पाया जाता है। तो विंध्य क्रम की जो चट्टानें हैं, विंध्यन शैल हैं, उनमें पाया जाता है चूना पत्थर। चूना पत्थर काफ़ी ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है और चूना पत्थर जो है वो सीमेंट बनाने के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होता है। सीमेंट का जो कच्चा माल है वो चूना पत्थर होता है और चूना पत्थर <clears throat> जो है ये विंध्यन शैलों में बृहद मात्रा में पाया जाता है। भारत के khanij sansadhan ओं के सबसे बड़े भंडार हैं। तो भारत के जो khanij sansadhan ओं के सबसे बड़े भंडार हैं वो हैं दक्षिण पूर्व में। तो देखिए जो हमारा नीचे वाला जो पोर्शन है भारत का, यानी कि अगर हम बात करें इस मैप से थोड़ा सा हम देखने का प्रयास करें, अगर मान लीजिए ये अपना भारत का ये ये हिस्सा है ये, तो देखिए ये वाला जो पोर्शन है ये पूरा, ये ये पूरा क्या है कि खनिजों से भरपूर है। इसके ऊपर वाले हालांकि क्षेत्र में हम जाते हैं तो यहाँ पर हमें खनिज ज़्यादा नहीं मिलते हैं, क्योंकि वहाँ पर जो नदियाँ हैं उनका डेल्टा वाला क्षेत्र आ जाता है तो वहाँ पर नहीं है। तो दक्षिण पूर्व में भारत में जो संसाधन है, khanij sansadhan है, वो हमें पर्याप्त मात्रा में मिलते हैं। कर्नाटक, केरल, महाराष्ट्र एवं तमिलनाडु में से वह राज्य जिसमें khanij sansadhan ओं की सर्वाधिक संपन्नता है। तो यहाँ पर देखिए जो कर्नाटक है इनमें से, यानी कर्नाटक, केरल, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, इन राज्यों से अगर तुलना की जाए तो कर्नाटक जो राज्य है यहाँ पर khanij sansadhan काफ़ी ज़्यादा मात्रा में हमें मिलते हैं। यहाँ पर देखिए कथन और कारण दिए गए हैं फ्रेंड्स। तो कथन में दिया गया है कि गोंडवाना शैल समूह भारत का लगभग पंचानवे प्रतिशत कोयला प्रदान करता है। और कथन यहाँ मतलब आर यानी कारण दिया गया है कि अधिकांश लौह dhatvik और अलौह dhatvik khanij धारवाड़ शैल समूह से संबंधित हैं। तो यहाँ पर देखिए क्या है कि <clears throat> ए और आर दोनों सही हैं, लेकिन यहाँ पर जो आर है यानी कारण है वो कथन की व्याख्या नहीं कर रहा है फ्रेंड्स, क्योंकि देखिए क्या है कि गोंडवाना जो समूह है इसमें से कोयला जो है भारत का पंचानवे परसेंट कोयला इसी में पाया जाता है और अधिकांशतः जो लौह dhatvik और अलौह dhatvik जो खनिजें हैं तो वो धारवाड़ समूह में पाई जाती हैं या धारवाड़ समूह में संबंधित है। अब देखिए हमने जो देखा था एक चीज़ की जैसे जो कुछ होगा dhatvik khanij, कुछ होगा adhatvik, और एक हमने बात की थी कि जो ऊर्जा खनिज होगा। तो dhatvik khanij जो देखिए होता है dhatvik, तो dhatvik khanij जो है फ्रेंड्स, तो dhatvik khanij में भी दो तरह का हो सकता है भाई। जो धातु है तो कैसी, एक तो होती है जो आयरन युक्त हो, जो लौह धातु है से, और एक होती है अलौह वाली। जैसे कि मान लीजिए सोना है, चांदी है, तांबा है, तो ये कैसी है, अलौह है। लेकिन और कुछ धातुएं ऐसी होती हैं जो लौह वाली होती हैं। तो यहाँ पर अधिकांशतः जो लौह है और अलौह है, यानी कि लोहा से संबंधित और अलौह, अलौह वाली, ये जो चट्टाने हैं, ये, ये जो खनिज है, तो धारवाड़ शैल में ये दोनों क्या है कि प्रमुख रूप में पाए जाते हैं, इसीलिए यहाँ पर कारण वाला भी ये जो है सही था।
भारत खनिज पदार्थों का भंडार कहा जाता है, तो bharat me khanij sansadhan का जो भंडार है वो कहा जाता है किसको? छोटा नागपुर पठार को। छोटा नागपुर पठार में खनिज कोई काफ़ी ज़्यादा मात्रा में हमें प्राप्त होते हैं, इसलिए खनिज भंडार इसको कहा जाता है। अब देखिए यहाँ पर हम पढ़ने वाले हैं dhatvik khanij. वही जो हमने डिवाइड किया था कैसे कि <clears throat> dhatvik, adhatvik और ऊर्जा। तो dhatvik khanij, अब dhatvik में देखिए पहला हम पढ़ रहे हैं लौह अयस्क वाले, यानी ऐसा जिनमें लोहा मिला होगा, और इसी में एक दूसरा पढ़ेंगे अलौह। अलौह में जिसमें लोहा नहीं होगा, जैसे सोना है, चांदी है, तांबा है, तो ये अलौह वाले हो जाएंगे। तो लौह वाले जो हैं यहाँ पर हम अब पढ़ने वाले हैं। देखिए तो भारत के भौमिकीय शैल क्रमों में लौह अयस्क का समृद्ध भंडार पाया जाता है। तो भौमिकीय जो शैल हैं उनमें से जो धारवाड़ क्रम है यहाँ पर लौह अयस्क समृद्ध मात्रा में पाया जाता है। उड़ीसा, मध्य प्रदेश, झारखंड एवं पंजाब में से वह भारतीय राज्य जहाँ लौह अयस्क उपलब्ध नहीं है। तो लौह अयस्क इनमें से बात करें फ्रेंड्स तो पंजाब में यहाँ पर लौह अयस्क उपलब्ध नहीं है, बाकी उड़ीसा है, मध्य प्रदेश है, झारखंड है, यहाँ पर लोहा पाया जाता है। राजस्थान की नाथरा की पाल क्षेत्र में पाया जाने वाला खनिज कौन सा है? तो राजस्थान की देखिए नाथरा की पाल क्षेत्र जो है यहाँ पर लौह अयस्क पाया जाता है। बैलाडीला खान संबंधित है। देखिए बैलाडीला जो है ये खान संबंधित है, किससे? लौह अयस्क से संबंधित है। अब देखिए जो बैलाडीला है ना, तो ये बैलाडीला <clears throat> जो हमारा उड़ीसा वाला क्षेत्र है फ्रेंड्स, यहाँ पर छत्तीसगढ़, उड़ीसा और ये वाला जो क्षेत्र है ये लौह अयस्क का काफ़ी बड़ा भंडार है। तो यहाँ पर ही हम देखते हैं कि ये बैलाडीला जो है पाया जाता है। देखिए बैलाडीला का मतलब क्या है, यहाँ पर बैलाडीला का मतलब है देखिए बैल और ये एक चीज़ है यहाँ पर डीला, ठीक है। तो डीला का देखिए क्या मतलब है। वैसे अगर बिल्कुल कहीं कहीं पे जो डीला होता है, जो खेत से एक पत्थर उठा के अगर हम ले देख लें तो उसको भी डीला कहा जाता है, ठीक है। और बैला, यहाँ बैला का मतलब यहाँ बैल से है इसका। और देखिए ये बैला डीला का मतलब साधारण सा ये है कि ये जो स्थान है फ्रेंड्स, ये जो बैल का कुबड़ होता है, ये हम्प नहीं होता वहाँ पे, हम्प जैसा जो होता है उसकी तरह की एक पहाड़ी है ये, और इसी पहाड़ी का नाम रख दिया गया है बैला डीला। तो ये बैला डीला जो है फ्रेंड्स, ये क्या है कि ये लौह अयस्क के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। भारत में सबसे बड़ी मशीनरीकृत खान, तो मशीनरीकृत खान जो है वो देखिए बैलाडीला खान ही है, है ना। तो ये बैलाडीला खान वही हमने बताया कि ये एक पहाड़ है एक प्रकार से, और ये जो बैल का कुबड़ होता है जो इस तरह से ये निकला होता है बैल का, तो उस वो जो है उसी तरह की एक ये पहाड़ी है, वहीं पर खान है जिसका नाम बैलाडीला है, और ये सबसे बड़ी मशीनरीकृत है खान है भारत की। भारत के कौन से दो राज्य सबसे बड़े पैमाने पर लौह अयस्क के संपन्न, लौह अयस्क से संपन्न है? यानी कि देखिए कर्नाटक और उड़ीसा, कर्नाटक और उड़ीसा में लोहा काफ़ी मात्रा में पाया जाता है। सीवान, झरिया, कुद्रेमुख एवं सिंहभूमि में कौन लौह क्षेत्र है? तो देखिए कुद्रेमुख और सिंहभूमि, ये क्या है कि पश्चिम के क्षेत्र हैं ये, और ये यहाँ पर जो लौह अयस्क है वो काफ़ी मात्रा में पाया जाता है। यहाँ पर देखिए एक चीज़ और आपको देखेंगे, <clears throat> ये जो देखिए कुद्रेमुख जो नाम है, ये कुदरे या कुद्रेमुख जो नाम है फ्रेंड्स, ये होता है घोड़े के मुख का, इसका मतलब होता है। तो कुद्रेमुख जो है फ्रेंड्स ये, और ये देखिए सिंहभूम, तो सिंहभूम और कुद्रेमुख ये कहाँ पे है? ये पश्चिम में, यानी कि जो हमारा कर्नाटक वाला क्षेत्र है ना, तो कर्नाटक वाले क्षेत्र में ये हमें कुद्रेमुख सिंह भूमि वहाँ पर नज़र आएगा। और ये किससे संबंधित है? ये संबंधित है लोहा के क्षेत्र से। अब आप याद करने में भी कुद्रेमुख मतलब एक घोड़े जैसा मुँह, सिंह, सिंह भूमि, सिंह से आप जोड़ सकते हैं। और ये दोनों हैं कहाँ पे? ये यहाँ पर पश्चिम वाले क्षेत्र में हमें देखने को मिलती हैं। भारत में लौह अयस्क के प्रकारों में सर्वाधिक भंडार किसका है? तो देखिए जो लौह अयस्क है, तो लौह अयस्क में हेमेटाइट है, अयस्क है ये, और हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, ये अयस्क होते हैं लोहे के। तो भारत में जो ज़्यादा है, ज़्यादा मात्रा में लौह अयस्क है, तो वो किस प्रकार का है? वो है हेमेटाइट। हेमेटाइट प्रकार का लौह अयस्क काफ़ी है। तो लौह धातु का अयस्क जो है, लोहे धातु का अयस्क, वो भी क्या है? हेमेटाइट। तो हेमेटाइट क्या है? लोहे का एक अयस्क है। देखिए अयस्क क्या होता है कि जैसे कोई चट्टान है, उस चट्टान में यदि हम वहाँ से सुगमता से किसी भी धातु को ज़्यादा मात्रा में निकाल सकते हैं, ज़्यादा मात्रा में उसमें उपस्थित है, तो उसको हम अयस्क कहते हैं। तो इस प्रकार से जो हेमेटाइट है ये लौह धातु का अयस्क है। खान मंत्रालय की वार्षिक रिपोर्ट 2020-21 के अनुसार वे दो राज्य भारत में जो लौह अयस्क के प्रमुख उत्पादक हैं। तो लौह अयस्क के प्रमुख उत्पादक 2020-21 में कौन से थे? उड़ीसा और छत्तीसगढ़। उड़ीसा और छत्तीसगढ़ में लोहा काफ़ी ज़्यादा उत्पादित किया गया था 2020-21 में। पश्चिमी सिंहभूम में स्थित चिरिया की सबसे प्रसिद्ध विशेषता क्या है? तो देखिए ये यहाँ पर सिंहभूम को हमने वहाँ भी देखा था, कुद्रेमुख देखा था, सिंहभूम देखा था, एक हमने देखा बैलाडीला। तो ये सब देखिए ये पशुओं के नाम से जुड़े हुए हैं और ये सब खाने हैं, किसकी? लोहे की खाने हैं। तो आप इनको इस तरह से भी याद रख सकते हैं कि भाई कुद्रेमुख मतलब कि घोड़े का मुंह, बैलाडीला बैल का, सिंह वाला सिंहभूम। तो ऐसे करके आप इनको दिमाग में बैठा सकते हैं। और ये सब किससे संबंधित है? ये लौह अयस्क से सारी की सारी जगह संबंधित है। तो यहाँ पर सिंहभूमि स्थित है किससे? लौह अयस्क से ये जुड़ा हुआ है। <clears throat> अगला देखिए जस्ता। तो जस्ता के लिए देखिए पॉइंट्स क्या हैं कि एशिया का श्रेष्ठ जस्ता एवं सीसा अयस्क भंडार उपलब्ध है। तो ये कहाँ पे है? ये है भीलवाड़ा, राजस्थान वाला क्षेत्र है ना, भीलवाड़ा जिले के रामपुरा अगूचा में जस्ता का काफ़ी भंडार हमें नज़र आता है। और देखिए राजस्थान में ही एकाधिकार है, कुल मिला के जो जस्ता का उत्पादन हो रहा है ना भारत में, तो वो कहाँ पे? राजस्थान में पर्याप्त मात्रा में हो, मतलब ज़्यादा मात्रा में हो रहा है। तो ये वहाँ के एशिया का भी ये श्रेष्ठ जगह है राजस्थान वाला क्षेत्र, जहाँ पे जस्ता काफ़ी मात्रा में उत्पादित होता है। अब यहाँ पर देखिए हम देखते हैं चांदी। <clears throat> तो चांदी को देखिए ये आला वाली ही है। तो भारत में प्रमुख चांदी उत्पादक राज्यों की बात करें यदि तो देखिए यहाँ पर क्या है कि ये राजस्थान और कर्नाटक, यहाँ पर 2019-20 की जो माइनिंग की जो रिपोर्ट आई थी उसके अनुसार में राजस्थान जो है ये मुख्य रहा था और कर्नाटक यहाँ पे उत्पादन में रहा था काफ़ी शीर्ष पे। तो ये कुल मिला के जो राजस्थान है वो चांदी के लिए महत्वपूर्ण है, चांदी उत्पादन के लिए। मध्य प्रदेश में तांबा पाया जाता है, तो मलाज खंड वाला जो क्षेत्र है, जो कि कहाँ पे देखिए बालाघाट वाले क्षेत्र है, बालाघाट वाला क्षेत्र, बालाघाट जो जिला है वहाँ पे मलाज खंड नाम की खान है और ये मध्य प्रदेश में है और यहाँ पे तांबा काफ़ी मात्रा में यहाँ से निकाला जाता है। वह राज्य जिसमें तांबा का सबसे बड़ा भंडार है तो वो है राजस्थान। राजस्थान में तांबे का बड़ा भंडार पाया जाता है फ्रेंड्स। <clears throat> भारत में तांबा के शीर्ष उत्पादक राज्य कौन से? देखिए मध्य प्रदेश, राजस्थान और झारखंड। तो ये मध्य प्रदेश में, झारखंड में, राजस्थान में तांबा उत्पादित हुआ था ज़्यादा मात्रा में। और ये जो प्रश्न पूछा गया था फ्रेंड्स, ये कंटेस्ट में था दो हज़ार उन्नीस बीस, दो हज़ार उन्नीस बीस की उसमें ये पूछा गया था। भारत में सर्वाधिक निकल उत्पादन होता है, तो निकल का उत्पादन उड़ीसा में होता है। अब देखिए कुछ ये रेयर धातुएं हैं एक प्रकार से जो कि विशेष विशेष जगह होती हैं। जैसे हमने जस्ता को देखा कि राजस्थान में ही ये अधिक मात्रा में मिलता है, यहाँ पर हम निकल को देख रहे हैं तो निकल जो है वो उड़ीसा में हमें मिल रहा है। यहाँ पर देखिए एक तरफ सूची है एक और दूसरी तरफ दूसरी सूची है, और यहाँ पर एक तरफ दिया है तांबा के क्षेत्र और दूसरा दिया है राज्य। अब तांबा के क्षेत्र में देखिए क्या है कि चंद्रपुर, जो चंद्रपुर है ये महाराष्ट्र में है और ये तांबा के क्षेत्र है सारे फ्रेंड्स, है ना। तांबा का क्षेत्र चंद्रपुर महाराष्ट्र में है और हासन जो है ये कर्नाटक में है और खम्मम जो है ये तेलंगाना में है और खेतड़ी जो है ये खेतड़ी बहुत महत्वपूर्ण है और खेतड़ी फ्रेंड्स बहुत पुराने टाइम से भी तांबा के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण रहा है। तो <clears throat> यहाँ पर एक बार फिर हम देखते हैं कि देखिए चंद्रपुर तांबा का, ये सारे तांबे के क्षेत्र हैं और राज्य कौन सा है वो हमें सुमेलित करना था। तो देखिए चंद्रपुर महाराष्ट्र का है, हासन कर्नाटक का है, खम्मम तेलंगाना का है और खेतड़ी जो है राजस्थान का तांबा का क्षेत्र है। यहाँ पर तांबा काफ़ी मात्रा में उपलब्ध है। राजस्थान का खेतड़ी बेल्ट प्रसिद्ध है, तो खेतड़ी किसके लिए प्रसिद्ध है? ये तांबा खनन के लिए यहाँ पर प्रसिद्ध है। बॉक्साइट, देखिए बॉक्साइट जो है क्या है, एक अयस्क है, एल्यूमिनियम का अयस्क है। यहीं पर प्रश्न भी देखिए बताया गया था कि बॉक्साइट जो है किसका, एल्यूमिनियम का ये अयस्क है। और यहाँ पर देखिए बॉक्साइट, यहाँ पर मतलब सही सुमेलन करना है हमें, तो बॉक्साइट का यहाँ पर लोहरदगा से संबंधित है, ये इसकी जगह होगी। और भारत के दो शीर्षस्थ बॉक्साइट उत्पादन जो है कहाँ पर है, हो रहा है, तो देखिए उड़ीसा गुजरात, उड़ीसा गुजरात में बॉक्साइट का उत्पादन काफ़ी मात्रा में हुआ था। ये भी देखिए 2019-20 के हिसाब से यहाँ पर पूछा गया था।
यहाँ पर सही सुमेलन करना है हमें। देखिए खनन क्षेत्र एक तरफ और यहाँ पर दूसरी तरफ दिया गया है खनिज संपदा कि वहाँ पर क्या पाया जाता है। तो जैसे देखिए ये काला हांडी है, तो काला हांडी में क्या पाया जाता है फ्रेंड्स, ये पाया जाता है यहाँ पर बॉक्साइट, है ना। काला हांडी जो अपना उड़ीसा वाला क्षेत्र पाया जाता है वहाँ पर बॉक्साइट पाया जाता है। जावर, जावर जो है ये राजस्थान की खान है और यहाँ पर देखिए क्या पाया जाता है, यहाँ पर पाया जाता है जस्ता और सीसा। तो जस्ता के लिए तो वैसे भी महत्वपूर्ण ही था राजस्थान, और जावर खान है वहाँ पर, तो ये जस्ता और सीसा के लिए महत्वपूर्ण है। कोलार, देखिए कोलार क्या है, कर्नाटक की है ये, और यहाँ पर देखिए सोना पाया जाता है ना, कोलार सोना। और मोसाबनी, मोसाबनी तांबे से यहाँ पर है कि मोसाबनी में तांबा पाया जाता है। छत्तीसगढ़ के किस जिले में बॉक्साइट खनिज उप-, उप-, उपलब्ध है? तो छत्तीसगढ़ का ये कोंडा गांव, छत्तीसगढ़ का जो कोंडा गांव है यहाँ पर बॉक्साइट मिलता है। खान मंत्रालय की 2021 की रिपोर्ट के अनुसार से, वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार वे दो राज्य जो भारत में बॉक्साइट के प्रमुख उत्पादक हैं, तो बॉक्साइट के प्रमुख उत्पादक जो हैं वो हैं उड़ीसा और गुजरात। उड़ीसा और गुजरात 2020-21 में अधिक उत्पादन किए थे बॉक्साइट का। अगला देखिए यहाँ पर जो खनिज है वो है टिन। टिन में देखिए क्या है कि भारत में टिन अयस्क का प्रमुख भंडार कहाँ पे है, तो जो है छत्तीसगढ़। तो छत्तीसगढ़ में प्रमुख भंडार पाया जाता है किसका, टिन का। भारत में टिन का अग्रगण्य उत्पादक राज्य, तो अग्रगण्य उत्पादक ज़्यादा उत्पादित होता है छत्तीसगढ़ में, तो छत्तीसगढ़ में टिन का उत्पादन होता है। adhatvik khanij के बारे में बात कर रहे हैं देखिए यहाँ पर, तो अभी हमने dhatvik देखा, dhatvik में हमने देखा कि लौह और अलौह, फिर इसके बाद हम देख रहे हैं adhatvik khanij, और आगे हम इसमें पढ़ेंगे ऊर्जा खनिज। तो adhatvik को देखिए जो, जो धातुएं नहीं है जैसे कि अभ्रक है ना, तो भारत में अभ्रक का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य जो था ये 2020 के आंकड़ों के हिसाब से आंध्र प्रदेश था। <clears throat> भारत में अग-, अभ्रक संसाधन सर्वाधिक है कहाँ पे, आंध्र प्रदेश में। और भारत की सबसे बड़ी अभ्रक मेखला वाले जिले कौन से हैं, तो देखिए हजार, हजारीबाग, गया और मुंगेर, ये अभ्रक की जो मेखला है जिसमें से हजारीबाग, गया और मुंगेर शामिल हैं। कोडरमा प्रसिद्ध है किसके लिए, अभ्रक खनिज के लिए। अभ्रक खनिज के लिए कोडरमा जो है ये प्रसिद्ध है, कोडरमा की खान अभ्रक के लिए जानी जाती है। इसके बाद देखिए हम पढ़ते हैं संगमरमर। तो संगमरमर क्या है कि ये भी एक adhatvik khanij है और ये जो सबसे अच्छी किस्म का जो संगमरमर है वो पाया जाता है मकराना में। मकराना वाले क्षेत्र में संगमरमर काफ़ी ज़्यादा मात्रा में अच्छा सफ़ेद संगमरमर मिलता है। और हम ये भी देखते हैं कि जैसे हमारा ताजमहल बना है तो वो किससे, संगमरमर से ही बना है। तो संगमरमर क्या है कि एक दरअसल ये कायांतरित चट्टान है, तो कायांतरित मतलब अपना रूप बदल लिए। तो चूना पत्थर जो होता है फ्रेंड्स, तो चूना पत्थर ही संगमरमर में बंद अल्टीमेटली क्या हो जाता है, कन्वर्ट हो जाता है। तो ये जो, अ, संगमरमर है ये एक चूना पत्थर, वही देखिए यहाँ पर दिया गया है कि संगमरमर है एक, तो यहाँ पर जो मतलब पुनर्विकृत चूना पत्थर, यानी कि चूना पत्थर जो है, तो चूना पत्थर कन्वर्ट हो जा रहा है किसमें, संगमरमर में। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमने अभी dhatvik or adhatvik खनिजों को पढ़ा। इसके बाद अब अगले वाले वीडियो में हम पढ़ेंगे फ्रेंड्स ऊर्जा खनिज, जिसमें हम कोयला, पेट्रोलियम, गैस जो भी चीज़ें हैं वो सारी हम यहाँ पर पढ़ेंगे। अब तो इस बीच में इस वीडियो में फ्रेंड्स इतना ही। I hope आपको ये काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करें। Thank you for watching.